Hello viewers, once again welcome back to the channel. दोस्तों मैं इस वक्त पहुंच चुका हूँ लक्ष्मी नगर एरिया में, जहाँ पे हर साल नवरात्र में एक अद्भुत पंडाल हमें देखने को मिलता है, जहाँ पे बंगाली देवी के दर्शन हमें नागपुरकरों को होते हैं। सो, इस बार किस थीम पर बेस्ड है, क्या है, पूरी जानकारी मैं आपको देने का ट्राई करता हूँ इस व्लॉग में। सो, वीडियो में अंत तक बने रहिए और वीडियो ज़रा भी पसंद आ जाए, थोड़ी भी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग जाए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दो। सो चलिए दोस्तों चालू करते हैं ये व्लॉग मेरे साथ। दोस्तों मैं यहाँ पे अभी पौने नौ बजे आया हूँ रात के, और देख सकते हो कि यहाँ पे पूरा स्टेज वगैरह बांधना चालू है। यहाँ पे जो लाइट्स वगैरह लगते हैं उसका अरेंजमेंट करना चालू है। यहाँ पे पूरे फूड स्टॉल्स वगैरह एडवर्टाइजमेंट के लिए जो काउंटर्स रहते हैं वो लगना चालू हो चुका है। और ये जो आप पीछे में देख सकते हो मेरे, यह है होटल अशोका जो आठ रास्ता चौक में आता है। उसके ठीक बैक साइड एरिया में लक्ष्मी नगर का ये बहुत बड़ा ग्राउंड है जहाँ पे हर साल देवी बैठती है। और यहाँ पे सेंटर में आप लोग देख सकते हो तो ये थीम पर यहाँ पे ऑलरेडी रेडी हो चुका है। अब ये क्या थीम है, यहाँ पे मैं आया तब से मैं एक घंटे से, एक घंटे से नहीं बोल सकते, आधे घंटे से मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मिल नहीं रही थी कि एक्चुअली ये है क्या। सबसे बड़ा क्वेश्चन यही आता है दोस्तों कि यहाँ पे है क्या, ये कौन से थीम पे बेस्ड है। तो मैं थोड़ा सा नज़दीक गया, देखना की कोशिश किया और थोड़ा सा जानने की कोशिश किया कि ये एक्चुअल में क्या है। तो अभी देखो, समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हमें कुछ जलेबी टाइप चक्र दिख रहे हैं। ऊपर में देख सकते हो कि यहाँ पे मैकेनिकल में जो इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं वो मैकेनिकल के जो सिंबल्स हैं वो वहाँ पे मेरे को देखने को मिले, कुछ नट बोल्ट्स टाइप। लेकिन सेंटर में देख सकते हो कि ये ब्लू ग्रीन येलो में ये कुछ अलग चक्र मुझे यहाँ पे देखने को मिले। अभी देखो, वै ल ओम ओम ह य र, ये ऐसे कुछ अलग-अलग मराठी अक्षरों में यहाँ पे कुछ चक्र बनाए गए हैं। और फिर भी मुझे कुछ समझ नहीं आया कि भाई ये कौन सी थीम पे बेस्ड है। अब और देखो डिटेल में देखते हैं। यहाँ पे उल्लू देखने को मिला जो कि दोनों साइड में उल्लू है। चलो ठीक है, फिर से कंफ्यूजन बढ़ा कि यार अब ये क्या सीन है। और अभी उल्लू के नीचे में देखो दोस्तों, यहाँ पे ओम भी बना हुआ है। और फिर से कंफ्यूजन बना कि यार भाई ये है क्या। अभी यही जो चक्र है, मुझे जो वहाँ पे जो सेंटर में वो लड़की है, लड़की होगी देवी होगी पता नहीं क्या है, लेकिन यहाँ पे उसके पीछे में अगर आपकी नज़र पड़े, मैं जूम करने की कोशिश करता हूँ, हाँ देख सकते हो, फिर से वही चक्र मुझे देखने को मिले वो चक्र के ऊपर। अभी ये क्या है यहाँ पे मैंने जानने की कोशिश किया, तो और फिर थोड़ा सा अंदर भी झांकने की कोशिश की। अब ये तो वैसे पूरा बंद करके रखा है उन्होंने, पर जानकारी के हिसाब से मैंने खुद देखा वहाँ पे जो देख सकते हो लाल चुनरी से ढके हुए देवी माँ की मूर्ति यहाँ पे स्थापित हो चुकी है, लेकिन नवरात्रि में वो सबके लिए ओपन कर दी जाएगी। अब यहाँ पे जो लोग हैं इनसे मैंने बातचीत करने की कोशिश की और उनसे मुझे पता चला कि ये जो थीम है ये है सेवन चक्रास। सेवन चक्रास सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि भाई सेवन चक्रास मतलब क्या? दोस्तों सेवन चक्रास जो बॉडी के अंदर जो चक्र होते हैं, जो फोर हेड से लेकर डाउन लाइन में जो सेवन चक्रास होते हैं, जैसे कि आप लोग साइड में देख सकते हो, ये वो सेवन चक्रास के ऊपर बेस्ड ये थीम पर इस बार हमें लक्ष्मी नगर में ये देवी का पंडाल हमें इस बार देखने को मिला। तो बहुत ही यूनिक कंसेप्ट मुझे इस बार यहाँ पे देखने को मिला। दोस्तों नवरात्र शुरू होते ही मैं यहाँ पे आऊँगा और जैसे ही लाइटिंग वगैरह लग जाती है, अंदर का इंटीरियर वगैरह मैं पूरा आपको मेरे चैनल के माध्यम से आप सभी को रूबरू कराऊंगा। जो नागपुर से देख रहे हो वो नागपुर के लोग तो लक्ष्मी नगर में ज़रूर आएंगे ही, हर साल आते हो आप लोग, लेकिन जो नागपुर के बाहर है और जो अद्भुत थीम पर ये बनने जा रहा है तो ये हमें कुछ एक नया आपको भी मेरे चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगा। सो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर वीडियो पसंद आ जाए तो कमेंट में जय माता दी लिखना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई जगह पे किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपको नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं और जय माता दी।